नमस्कार। प्रिय दर्शकों, एक विचार जो थोड़ी देर पहले मेरे मन में आया, मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बनाना जरूरी है, बनाया जाए। बचपन से हमें सिखाया जा रहा है अहंकार बुरी बात है, क्रोध बहुत बुरी बात है। आपके माता-पिता ने भी आपको, आपके शिक्षकों ने, गुरुजनों ने आपको सिखाया होगा, मुझे भी यही सिखाया गया। अहंकार बहुत बुरी बात है, क्रोध बहुत बुरी चीज है। विचार एक मन में उठता है कि क्या इस सृष्टि में प्रकृति द्वारा बनाई गई कोई चीज बुरी हो सकती है? मुझे लगता है ना, ऐसा नहीं हो सकता। प्रकृति ने जो भी बनाया है वो बुरा नहीं है, उसकी अति बुरी हो सकती है, परंतु वो चीज कभी बुरा नहीं हो सकता। अहंकार शब्द की बात अगर मैं करूं तो अहंकार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? अगर इसको दो भागों में आप विभक्त करें तो अहंकार, संस्कृत में अहम कहते हैं मैं को। जैसे अगर आप ओमकार का जप करना शुरू करें तो आपको हर जगह ओममय, पृथ्वी में हर चीज आपको ओममय दिखाई पड़ने लगेगी। उसी तरह से अहंकार, अहम माने मैं, मुझे मैं ही मैं हर जगह दिखाई पड़ने लगे तो इसी को अहंकार कहते हैं। अब जरा सोच के बताइए कि ये बुरा कैसे हो सकता है? अगर आपको हर जगह हर किसी में आप दिखाई पड़ने लगे तो ये बुरा नहीं हो सकता। आप सामने वाले के प्रति एक अच्छा बिहेव करेंगे क्योंकि सामने वाले में खुद को आप देखेंगे। अहंकार बहुत बढ़िया चीज है। समस्या यहां यह है कि इसको पेश गलत तरीके से किया गया। शब्द के हेरफेर, आप इसको शब्दों का हेरफेर इसको कह सकते हैं, या इसका सही बात जो मैं ऐसा नहीं समझता कि अहंकार बुरा नहीं होता। निश्चित रूप से जब अहंकार की अति हो जाती है तो फिर सब कुछ सर्वनाश की तरफ चल जाने लगता है। लेकिन अहंकार अगर शुरुआती दौर का हो ये बहुत अच्छा है। और मैंने जब अध्ययन किया तो मैंने पाया कि अहंकार एक अलग तरह के लोगों में, आप आम शब्दों में कह सकते हैं कि वो थोड़े धनी लोग थे, या यूं कह सकते हैं कि वो बड़े रसूख वाले थे, उनके अंदर अहंकार था। अब बात करते हैं क्रोध की। क्या क्रोध बुरा चीज होता है? इस पर जरा विचार किया जाए। निश्चित रूप से क्रोध का भोजन कहते हैं, मैंने भी पढ़ा है, आपने भी पढ़ा होगा कि क्रोध का भोजन बुद्धि है। विचारणीय तथ्य है कि क्रोध है क्या। अगर आप बहुत ज्यादा क्रोध करें तो आप महसूस करेंगे कि उसके बाद आपका पता नहीं, मैंने तो महसूस किया है, आप भी शायद महसूस किए हो कि क्रोध के बाद शरीर कांपने लगता है। बहुत अधिक क्रोध हो जाए तो शरीर कांपने लगता है या शरीर कमजोर हो जाता है, यानी एनर्जी। अब उस एनर्जी को सही दिशा नहीं मिल पा रही है तो क्रोध बुरा कैसे हुआ? वो तो एनर्जी है।
अब सवाल उठता है कि क्रोध आता कब है? तो जब इच्छाओं की पूर्ति ना हो। क्रोध करता कौन है? सीधी सी बात है कि अगर मैं एक सांपों में उदाहरण दूं तो किंग कोबरा, अगर आप उसको छेड़ेंगे तो वो क्रोध करेगा और पलट कर आपके ऊपर वार करेगा। क्यों? क्योंकि उसके मुंह में जहर की एक बहुत बड़ी थैली है। आम सामान्य सांप ये काम कभी नहीं करेंगे, वो भागने का प्रयास करेंगे, लेकिन वो भागने की जगह डट जाएगा। क्यों? क्योंकि एक उसके पास एक धरोहर है, एक क्षमता है। क्रोध करेगा कौन? अहंकार करेगा कौन? जिसके पास क्षमता हो। जब क्षमता ही नहीं तो अहंकार कहां से आए? अब सवाल उठता है कि अगर अहंकार, अहंकार इतनी अच्छी चीज है तो इसको बुरा क्यों कहा गया? और हमारे जो ऋषि महर्षि, अ, पुराने बुजुर्गों ने हमें सिखाया, क्या वो गलत है? नहीं, गलत नहीं है, वो बिल्कुल सही है। बस मैं इतना कहना चाहता हूं कि अहंकार किन परिस्थितियों में व्यक्ति के सम्मुख आ रही है। अहंकार उन्हीं के अंदर पनपता है जिनको एक स्टेज तक जाना है। मैंने कई ऐसे बच्चों को देखा जिनके अंदर बचपन से ही एक अलग अहंकार था और उनके ऊपर मेरा रिसर्च रहा कि वो आगे बहुत बेहतर स्थिति तक पहुंचे। तो आगे से अगर आप अपने बच्चों में अहंकार और क्रोध देखें तो उसको यह समझाने की जगह कि यह बुरी चीज है, उसके अहंकार और क्रोध को सही दिशा दीजिए। ये चीजें कोई अपने आप अपने अंदर बिल्कुल नहीं ला सकता। यही बात कालिया नाग ने भगवान कृष्ण से, भागवत में वर्णन है कि पूछा कि मेरे मुंह में जो आप मुझे इस कालीदह से, यमुना नदी से निकल करके जाने के लिए कह रहे हैं, परंतु मेरे अंदर जो जहर है वो किसने भरा? आपने भरा। क्या क्रोध सबको आ जाएगा या अहंकार सबके अंदर हो जाएगा? मुझे लगता है ना, वो प्रकृति ने जिसके अंदर दिया है उसी के अंदर क्रोध आती है और उसी के अंदर अहंकार भी आता है। मेरी नजरों से देखें तो क्रोध और अहंकार बुरा नहीं हो सकता, बुरा नहीं हो सकता। इस पर विचार करिए, मंथन करिए। अगर आपके बच्चे में भी अगर ये चीज है कि उसको बहुत क्रोध आती है, बहुत उसके अंदर अहंकार है, उसको सही दिशा दीजिए, वो गलत नहीं है। सारे बच्चों में ये चीज आ ही नहीं सकती है, उसको प्रकृति ने बनाया है उस तरह, तभी उसके अंदर है। मेरा ये विचार आपके सम्मुख मैंने रखा, आपके मन में भी इसके ऊपर कोई विचार आए तो मुझे अवश्य बताइए। नमस्कार।